Hello friends, मैं हूँ FactBhai और आओ मैं सिखाऊं तुम्हें अंडे का वंडा। आज के वीडियो में एक भी नहीं कोई मामूली अंडा। काले, पीले, नीले और हरे हैं इसके रंग और इन रंगों के पीछे का राज सुन के हो जाओगे तुम दंग। कुछ अंडों का शेप है कॉनिकल तो किसी का कलर है पर्पल। वाह, सो ब्यूटीफुल। और भाई एक चिड़िया तो ऐसी है जो अपने ये नीले नीले अंडों की परवरिश सिर्फ उनका रंग देख के करती है। <laughs> जितना गहरा रंग उतना गहरा परवरिश का ढंग। और I am sure आपको पता नहीं होगा कि एक ऑस्ट्रिच का अंडा कितने में मिलता है। तो सुनो, पूरे साढ़े तीन हजार का है। ऐसा क्या सोना गड़ा है इसमें? वेल, ये सब जानने के लिए चलो करते हैं आज इन चिड़ियों के घोंसलों के साथ थोड़ा experiment in our today's video title 15 most unique bird eggs in the world. Number 1, ostrich egg. क्या आपने कभी 2 किलो का अंडा देखा है, सुना या खाया है? हाँ हाँ, अब आप सोच रहे होगे कि क्या बात कर रहे हो भाई, 2 किलो का अंडा कैसे हो सकता है? पर खुद ही जरा दिमाग दौड़ा के देखो और सोचो कि अगर ऑस्ट्रिच दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है तो ऑब्वियसली उसका अंडा भी बाकी सारे अंडों से बड़ा ही होगा ना। और अब अगर तुम बात करते हो कि वो कितना विशाल है तो एक ऑस्ट्रिच का अंडा 24 मुर्गी के अंडों के बराबर होता है। इसलिए अगर कहीं ऑस्ट्रिच का अंडा खाने में मिल जाए तो अकेले मत खाना, क्योंकि इस एक अंडे में 2000 कैलोरीज छुपी है और इतनी कैलोरीज इंसान को पूरे दिन में कंज्यूम करनी चाहिए, ना कि एक ही बार में दबानी चाहिए। पर फिर भी अगर खाना ही है तो पहले अपने बटुए का जरा हाल चाल देख लेना, क्योंकि इसका एक अंडा 35 से 50 डॉलर यानी 2600 से 3700 रुपए के बीच का है। यानी इतने पैसों में तो मैं पूरे महीने के मुर्गी के अंडों का स्टॉक कर लूं। नंबर 2, robin egg. ये छोटे नीले अंडे अगर आपको फोटोशॉप या एडिटेड लग रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत हो। असल में ये रॉबिन के अंडे हैं जिनका ये blue-colour इतना अनोखा और धांसू है कि लोगों ने इसे ऑफिशियली एक अलग कलर टोन ही डिक्लेयर कर दिया है। पर आखिर ये अंडे ब्लू क्यों हैं? वेल, इसके पीछे दो कारण हैं। अभी थोड़ा सा साइंटिस्ट गिरी करने वाला हूँ, तो भाई लोग जरा कान लगा के सुनना। हाँ, तो queens university के 25 साल के रिसर्च के हिसाब से जब एक फीमेल रॉबिन अंडे देती है तो वो बिलिवर्डिन नाम का एक पिगमेंट अंडे के शेल में डिपॉजिट करती है और उसी वजह से अंडों को ये अलग कलर मिलता है। लेकिन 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 उस रिसर्च में ये भी कहा हुआ है कि इन अंडों का colour light blue to dark blue के शेड्स में वेरी करता है और ऐसा इसलिए क्योंकि अगर फीमेल हेल्दी होगी तो वो अंडों में ज्यादा पिगमेंट डालेगी, यानी कलर डार्क एंड ब्राइट हो जाएगा। और अगर फीमेल उतनी हेल्दी नहीं होगी अंडे देने के लिए तो वो ऑफकोर्स कम पिगमेंट डालेगी अंडों में, हेंस अंडों का कलर लाइट ब्लू हो जाएगा। और इन्हीं कलर वेरिएशन पे डिपेंड करेगी उन अंडों की परवरिश, क्योंकि जब मेल्स देखते हैं कि अंडे डार्क हैं तो वो समझ जाते हैं कि हेल्दी फीमेल ने अंडे दिए हैं, इसलिए बच्चे भी हेल्दी होंगे, इसलिए वो अंडों की ज्यादा केयर करने लगते हैं। पर हाँ, अगर तुम्हें कहीं पर ये ब्लू अंडे दिख जाएं तो कृपया करके उसकी भुर्जी मत बनाना, क्योंकि रॉबिन्स एक बार में सिर्फ 3 ही अंडे देती है और ज्यादातर ये सारे अंडे फर्टाइल्ड होते हैं, यानी उन अंडों के अंदर से बच्चे पक्का निकलेंगे। नंबर 3, seagull eggs. गलती से भी मत खाना ये ब्लैक स्पॉट्स वाला अंडा, वरना कॉम्प्लीमेंट्री मिलेगा यूके पुलिस का बम पे डंडा, फिर जाना होगा परदेश में तुम्हें जेल। और इस अंडे की price is equal to the price of your bail. हाँ बिल्कुल सही सुना, इस लाइट ब्राउन और ब्लैक स्पॉट वाले अंडे को खाने से हो सकती है आपको जेल, क्योंकि ये खाना चुराने वाले seagull एक्चुअली यूके के 1981 के wildlife and countryside act में आते हैं, जिसके तहत ना तुम किसी bird को या उसके नेस्ट और अंडों को हाथ लगा सकते हो और ना ही उन्हें डिस्ट्रॉय कर सकते हो। इसलिए भले ये अंडे यूके में काफी पॉपुलर हो, पर इन्हें सिर्फ लाइसेंस कलेक्टर्स ही कलेक्ट कर सकते हैं और वो लोग उन अंडों को लाइसेंस होटल्स को ही बेच सकते हैं। और यही सबसे बड़ा रीजन है कि तुम्हें जल्दी से कहीं भी seagull के अंडे बिकते हुए नहीं मिलेंगे। और अगर गलती से तुम्हें कहीं ये खाने को मिल जाए तो तुम्हारे पॉकेट को अच्छा खासा फटका मिलेगा, क्योंकि एक अंडा पूरे फिफ्टीन डॉलर यानी ग्यारह सौ रुपए का होता है। यहाँ मैं आप सबको बोलना चाहूंगा कि चुपचाप घर जाके मुर्गी के अंडे खाओ। नंबर फोर, Emu's egg. अब हम बात करेंगे दुनिया के सेकंड लार्जेस्ट bird के अंडों की, जिसका colour is dark green same as चमकीला एमराल्ड। और इनके इस कलर के पीछे का राज रिसर्चर्स ने कहा है एवोल्यूशन। मेरा मतलब ये bird अपने एग जमीन पे देते हैं और कोई प्रीडेटर आके इन्हें कोई नुकसान ना पहुंचाए या फिर इन्हें ले ना जाए, इसलिए इनका कलर ऐसा डार्क ग्रीन है ताकि अंडों का कलर फार्म या फिर ग्रास से कैमोफ्लैग हो जाए और वो अंडे किसी को दिखे ना। अब समझे इनके पीछू का साइंस। पर इतना साइंस काफी नहीं है मेरे दोस्त, आपको ये भी जानने का हक है कि ये अंडे नॉर्मल मुर्गी के अंडों से आठ या दस गुना बड़े होते हैं। तुम्हें पता है यार, द लार्जेस्ट bird है तो बच्चे भी तो बड़े होंगे ना। लेकिन इस bird के बारे में क्या तुम ये जानते हो कि एक बार इंसानों के साथ वॉर में एमूज एक्चुअल में जीत गए थे? जी हाँ, 1932 में एमूज और ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री के बीच जंग छिड़ी थी, क्योंकि ऑलमोस्ट बीस हजार emu का एक बहुत बड़ा झुंड पानी की खोज में भटक गया था और कई किसानों के फार्म डिस्ट्रॉय करने लगा था। बर्ड्स और आर्मी की ये जंग दो महीनों तक चली थी, पर फिर भी ऑस्ट्रेलियन आर्मी उन्हें नहीं पकड़ पाई। इसलिए अगर ये सामने आ जाएं तो गलती से भी इनसे पंगा लेने की सोचना भी मत। नंबर फाइव, pheasant eggs. नादान परिंदे घर आ जा, नादान परिंदे अपने अंडों को लेकर जा। ऐसा मैं नहीं, पर कई बर्ड्स pheasant पक्षी को जरूर कहते होंगे, क्योंकि ये महाशय एक आजाद परिंदे हैं जो कि फेमस है अपने लाइट ऑलिव ग्रीन अंडों को दूसरे पक्षियों के घोंसलों में छोड़ाने के लिए, जहां दूसरे पक्षियों को ये पता ही नहीं होता कि वो अंडे उनके नहीं है और वो लोग अपने अंडे समझ के ही अंडों का ख्याल रखते हैं। पर सच्चाई पे से पर्दा तो तब फाश होता है जब ये बच्चे अंडे से बाहर निकलते हैं और तब उस बेचारी bird को समझ आता है कि साबुन की शक्ल में बेटा ये तो निकला pheasant. Number six, Cetti's warbler eggs. ये है चिड़ियों का बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड, जो चुपके बैठा रहता है नियर अ पॉन्ड। इसके लाल अंडे हैं इसकी शान, इसकी सुरीली आवाज है इसकी पहचान। ये छोटू सा स्पैरो जैसा दिखने वाला पक्षी असल में बहुत बड़ा छुपा रुस्तम है, क्योंकि ऊपर वाले ने ही इसे वैसा बनाया है। वैसे से मेरा मतलब है इन बर्ड्स के फेदर्स का कलर प्योरली कैमोफ्लेज होता है उनके सराउंडिंग्स में, पर उनके अंडों का केस ऐसा नहीं है। वो फुल लाल भड़क होते हैं जो किसी भी प्रीडेटर को आराम से दिख जाते हैं। पर सेटी बावलर भी किसी बाजीगर से कम नहीं है। वो अपने अंडों को खतरे में देखकर खुद की जान की बाजी लगा देते हैं, पर अपने अंडों को कुछ नहीं होने देते।
Number seven cayuga ducks egg. ये नहीं कोई ऑर्डिनरी डक, इसका देखो तो रंग, इसके अंडे देख के हो जाओगे और भी दंग। कयूगा के अंडे हैं ऐश ब्लैक। FactBhai के राइम्स धूम मचाएं बैक टू बैक। भाई लोग मुझे बताया कि मेरे राइम्स सुन के आप बौखला गए हो, पर फिलहाल जानते हैं इस ऐश कलर के अंडे के पीछे का फंडा। इसमें सबसे बड़ा हाथ है जेनेटिक्स का। हाँ हाँ, मुझे पता है कि स्कूल में पढ़ा हुआ जेनेटिक्स और साइंस अब किसी पिछले जन्म की यादों की तरह लगता है, पर why fear when FactBhai is here. देखो, as all we know, mating के टाइम पे मेल्स अपना एक जीन देते हैं और फीमेल एक, और इन्हीं जीन्स में लिखा हुआ होता है अंडों का कलर। मेरा मतलब है केयुगा डक्स में ग्रे कलर वाला एक ट्रेट डोमिनेंट है और व्हाइट कलर अंडे वाला ट्रेट रिसेसिव, इसलिए ज्यादातर इनके अंडों का कलर आपको ऐश ग्रे ही दिखेगा। पर इन अंडों का कलर टाइम रहते चेंज होता है, जैसे कि अगर किसी जेरोक्स मशीन का इंक खत्म हो जाए तो हर नई कॉपी पिछले वाले से लाइट निकलेगी। उसी तरह अगर किसी डक की उम्र हो जाए तो उसके अंडे धीरे धीरे करके डार्क ग्रे से लाइट ग्रे हो जाते हैं। Number eight, great tinamou eggs. Great tinamou एक ऐसी स्पीशीज है जिसकी फीमेल अंडे देने पर मार लेती है कल्टी। इनके अंडे ब्लू या पर्पल होते हैं। तीन हफ्ते तक इनका ख्याल रख के मेल दिखाता अपनी लॉयल्टी है। great tinamou एक ऐसी पॉलीजेनेंडस स्पीशीज है जहां फीमेल अंडा देकर टाटा बोल देती है और मेल नेस्ट का और अंडों का ध्यान रखता है। ज्यादातर अंडों का कलर ऐसा होता है कि वो बैकग्राउंड में कैमोफ्लेज हो जाए और प्रीडेटर्स उन्हें ढूंढ ना पाए। पर great tinamou के अंडे ब्लू या पर्पल कलर के होते हैं, जिस वजह से वो कहीं भी हो फट से दिख जाएंगे। तो ऐसे टाइम पर मेल टिनामो अपने पंख से उन अंडों को ढक देता है और उनका ख्याल रखता है जब तक उनमें से चूजे बाहर ना आ जाएं। Number nine, common murre eggs. इन eggs की दो खासियतें, एक तो इनका शेप और दूसरा इनका यूनिक वेरिएशन। वैसे कॉमन मुर्रे birds के eggs के ऐसे शेप का एक कारण ये है कि कॉमन मुर्रे अपने घोंसले ऊंचे क्लिप्स पर बनाते हैं, इसलिए उनके अंडों का ये कॉनिकल शेप उन्हें रोल होकर नीचे गिरने से बचाता है, बिल्कुल इस तरह। और उनके अंडों के कलर वेरिएशन का काम ये है कि जब अंडे देके ये birds अपने सर्दियों की छुट्टी मनाने चले जाते हैं और छुट्टी मना के वापस आते हैं, तब वो अपने अंडों को उनके यूनिक कलर वेरिएशन की मदद से रिकॉग्नाइज कर लेते हैं। Number ten, southern cassowary eggs. Great tinamou की तरह कैसोवरी भी एक पॉलीजेनेंड्रस स्पीशीज है, जहां फीमेल अपने ब्राइट ग्रीन अंडों को मेल के नेस्ट में छोड़कर निकल जाती हैं। और क्योंकि कैसोवरी tropical forest में रहते हैं, उनके अंडों का ये ब्राइट ग्रीन कलर उन्हें अपने सराउंडिंग्स में ब्लेंड होने के लिए मदद करता है। काफी कूल है ना? वैसे अगर मेरी तरह आपके दिमाग में भी ये सवाल आया कि फीमेल कहाँ जाती है, तो मैं बता दूं कि वो निकल पड़ती है एक नए पार्टनर की खोज में। मतलब मेल बेचारे का तो कट गया। क्या भाई लोग, तो मजा आया कि नहीं इन रंग बिरंगे अंडों का फंडा देखने में? और अगर मजा आया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपका फेवरेट अंडा कौन सा है। और कमेंट सेक्शन के ऊपर ही तो लाइक और सब्सक्राइब का सेक्शन है, तो जब कमेंट करने की मेहनत करोगे तो साथ ही लाइक करने का कष्ट भी उठा ही लेना। और ऐसी और भी एक्साइटिंग वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे साथ। चलो फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।